गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हम लोग हम नेक्स्ट टॉपिक की बात कर रहे हैं, Economics. हम लोग पढ़ रहे हैं the story of village Palampur, chapter 1 Economics class 9। और हमारा जो सेकंड टॉपिक है वो है organisation of production. Organisation of production क्या है? ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्रोडक्शन मीन्स आपका जो उत्पादन है उसका संगठन क्या है, उत्पादन का संगठन क्या है, ऑर्गेनाइजेशन क्या है। अब देखिए, आखिर ये पहला क्वेश्चन उठता है कि what is the aim of production, what is the aim of production, मतलब जो उत्पादन हम लोग करते हैं उसका एम क्या होता है, उसका उद्देश्य क्या है। तो the aim of production is to produce the goods and services that we want. तो हमारा उत्पादन का उद्देश्य यह होता है कि हम उन तमाम वस्तुओं को, उस तमाम गुड्स को, वस्तुओं को और सेवाओं को इसलिए प्रोड्यूस करते हैं क्योंकि हमें उसकी ज़रूरत होती है, because we want that things. Okay, so the aim of production is to produce the goods and service that we want. Therefore there are four requirements for production of goods and service. अब ये प्रोडक्शन करने के लिए जो गुड्स को प्रोडक्ट करते हैं या जो भी सर्विस हम लोग प्रोड्यूस करते हैं उसके लिए कुछ ऐसे आपके रिक्वायरमेंट्स होते हैं, कुछ ऐसी आवश्यकताएँ होती हैं जिनकी आवश्यकता पड़ती है हम लोगों को प्रोडक्शन को करने के लिए। ठीक है, अब देखिए हम लोग को कौन-कौन सी चीज़ का, अ, अ, आवश्यकता है जिसके आधार पर ऑन the basis हम लोग कोई प्रोडक्शन करते हैं। तो पहला हमारा क्या है, देखिए the first requirement is land. The first requirement is land. आप कोई भी आप एक्टिविटी करते हैं तो आपको कोई भी प्रोडक्शन करते हैं तो पहली आवश्यकता क्या है, पहली शर्त क्या है, लैंड। लैंड पे ही सब कुछ होता है मान लीजिए आपका, तो लैंड भी एक बहुत बड़ा, उम, फैक्टर है उसमें। तो the first requirement is land and other natural, other and other natural resources. और उसके अलावे बहुत से प्राकृतिक संसाधन चाहिए, such as water, forest, minerals, ये तमाम चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है आपका लैंड का, आपका नेचुरल रिसोर्स का, वाटर का, फॉरेस्ट का, मिनरल का, इन तमाम चीज़ों की ज़रूरत है हमें किसी चीज़ का प्रोडक्शन करने के लिए। सो, आगे देखिए आप क्या लिख रहा है, the second requirement is labour, that is people who will to do the work. ठीक है, आपका दूसरा क्या है इसमें, फर्स्ट तो आपने देख लिया लैंड और नेचुरल रिसोर्स, नेचुरल रिसोर्स में लैंड भी आ गया, तो आपका, अ, दूसरा हो जाएगा आपका सेकेंड रिक्वायरमेंट इज लेबर। दूसरा क्या है, लेबर की आवश्यकता पड़ती है, मतलब मजदूर की, श्रम करने वाले जो लोग श्रमिक होते हैं उनकी आवश्यकता पड़ती है। Some production activities require highly educated workers to perform the necessary task. कुछ ऐसे भी प्रोडक्शन होते हैं जिसमें वैसे लोगों की आवश्यकता पड़ती है जो हाईली एडुकेटेड है। क्या है, हाईली एडुकेटेड है, बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, हाँ, उन, उस तरह के प्रोडक्शन में उनकी आवश्यकता पड़ती है। तो आप देख रहे हैं कि हमें लेबर की आवश्यकता पड़ती है। दूसरा चीज़ है second factor is labour. Other activity require workers who can do manual work. दूसरा एक्टिविटी क्या है जिसमें लेबर चाहिए, जो कि आपका शारीरिक रूप से काम करने वाले लोग चाहिए। श्रमिकों की जरूरत पड़ती है जो शरीर से मेहनत करते हैं। हाँ, कुछ लोग पढ़े लिखे होते हैं, कुछ उस प्रकार के काम होता है जिसमें आपका उस तरह के लोगों की आवश्यकता है जो एजुकेटेड हैं, हाँ, हाईली एजुकेटेड लोग हैं, स्किल वाले लोग हैं। और कुछ ऐसे काम होते हैं प्रोडक्शन के अंदर में जिसमें शारीरिक मेहनत करने वाले लोगों की आवश्यकता पड़ती है। तो फर्स्ट थिंग is land और natural resource, second thing is labour, and third, the third requirement is physical capital. Physical capital means what? Physical capital means what? Delhi? No, capital means not Delhi, capital means पूंजी। समझ रहे हैं आप? फिजिकल कैपिटल का मतलब होता है, तीसरी आवश्यकता है भौतिक पूंजी से हम कहते हैं। समझ रहे हैं आप? भौतिक पूंजी फिजिकल जो आपको दिखता है, अर्थात आप देख रहे हैं कि that is variety of inputs required at very stage during production. What are the items that come under physical capital. अब हम लोग को देखना है कि जो हम लोग उत्पादन करते हैं उसके हर लेवल पर आ, कई तरह की चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। तो हम लोग को जानना होगा पहले कि आखिर फिजिकल कैपिटल क्या है। ठीक है, first is land, second is labour and third is capital और money. Okay, so the third requirement is physical capital. अब फिजिकल कैपिटल के बारे में हम लोग समझने का प्रयास करेंगे कि क्या क्या है। देखिए आप, इसमें हम लोग देख रहे हैं आपका कि ये देखिए लिख रहा है tools, tools, machines, buildings, tools and machines range from very simple tools such as farmers plough to sophisticated machines such as generators, turbines, computer, etc. Tools, machines, buildings can be used in production over many years and are called fixed capital. अब फिक्स्ड कैपिटल मतलब भौतिक पूंजी। किसी भी प्रोडक्शन को करने के लिए हम लोगों को कुछ कैपिटल चाहिए, कुछ पूंजी चाहिए। उसी के तहत आपका जो फिजिकल कैपिटल है उसमें दो पार्ट होता है, एक आपका होता है ए, मतलब ये फिक्स्ड कैपिटल और दूसरा होता है वर्किंग कैपिटल। तो फिजिकल कैपिटल के अंदर में फिक्स्ड कैपिटल जो है हम लोग को जानना है कि क्या होता है। तो tools and machines range from very simple tools. जिस प्रकार हम लोग कोई प्रोडक्शन करते हैं, आप सपोज that आप एग्रीकल्चर कर रहे हैं, आप खेती कर रहे हैं, तो जब आप खेती कर रहे हैं तो उसको खेती को करने के लिए आपको हल चाहिए, ट्रैक्टर चाहिए, हाँ, पंप सेट चाहिए, तमाम इंस्ट्रूमेंट्स चाहिए ना जी। उसको करने के लिए कोई प्रोडक्शन करते हैं आप तो आपको साधारण से साधारण हल चाहिए। कोई बड़ा प्रोडक्शन होता है उसमें आपका मान लीजिए सोफिस्टिकेटेड मशीन मशीनरी चाहिए, मतलब अच्छे क्वालिटी का अच्छा परिष्कृत मशीन चाहिए, जनरेटर्स चाहिए, टरबाइन चाहिए, कंप्यूटर चाहिए। तो ये जो भी आपका ये टूल्स आपको दिख रहा है, मशीन्स दिख रहा है, या जो भी बिल्डिंग के अंदर हम प्रोडक्शन कर रहे हैं, ये सब चीज़ दिख रहा है, ये सब किस चीज़ में आता है? ये तमाम चीज़ें जो है आपका फिक्स्ड कैपिटल में आता है। फ़िज़िकल कैपिटल मतलब भौतिक पूंजी, किसी भी काम करने के लिए हमको कैपिटल चाहिए, पैसे रुपए की आवश्यकता पड़ती है और इंस्ट्रूमेंट की आवश्यकता पड़ती है, टूल्स की आवश्यकता पड़ती है। तो उसी में वैसा चीज़ जिसको हम लोग अपने पास रखते हैं और उसके आधार पर हम लोग प्रोडक्शन करते हैं। मशीनरी जो हो गया आपका, और भी तमाम कंप्यूटर्स, टर्बाइंस और जनरेटर जो भी हुआ मतलब प्रोडक्शन करने के लिए होते हैं, उसको हम लोग आपका फिक्स्ड कैपिटल के रूप में यूज करते हैं। अब मान लीजिए ट्रैक्टर खरीद लिया खेती करने के लिए, तो ऐसा थोड़ा ही कि वो ट्रैक्टर इस साल भी है, दस साल बीस साल तक रह सकता है, वो पचास साल तक रह सकता है, उसको मेंटेन करके रखिए। कोई आप टूल्स खरीद लिए कोई प्रोडक्शन करने के लिए तो परमानेंटली रहता ही रहता है, थोड़ा मोड़ा मेंटेनेंस के साथ। तो उस प्रकार का जो कैपिटल लगा करके कोई चीज़ हम लेते हैं उसको हम लोग फिक्स्ड कैपिटल के रूप में जानते हैं। और दूसरा आप देखिए इसमें आपका है raw materials and money in hand. Production requires a variety of raw materials such as yarn used and the weaver, the clay used, the potter. Also some money is always required during production to make payments to buy other necessary items. दूसरा है raw materials and money in hand. ये दूसरा क्या है भाई, वर्किंग कैपिटल इसको बोलते हैं। मतलब जहां काम होता है, काम होता है नहीं, ये कार्यशील पूंजी किसी भी प्रोडक्शन के दरमियान जो हम लोग को काम करने के लिए तत्काल नगद की आवश्यकता पड़ती है या उस प्रकार का रॉ मटेरियल्स की आवश्यकता पड़ती है, उसे हम लोग आपका वर्किंग कैपिटल के रूप में जानते हैं। रॉ मटेरियल्स कच्चा माल या मनी इन हैंड। जैसे आप मान लीजिए खेती कर रहे हैं तो खेती करने के लिए बीज की आवश्यकता है, खेती करने के लिए फर्टिलाइजर्स की आवश्यकता है, हाँ, और उसके लिए मान लीजिए लेबर को आपने डिप्यूट किया है, लेबर से काम करवा रहे हैं तो लेबर को पेमेंट करने के लिए पैसा होना चाहिए। तो ये पैसा क्या है और ये जो बीज और खाद क्या है, ये तमाम चीज़ें उस प्रोडक्शन के दरमियान खप मर जाएंगी, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, वर्किंग कैपिटल कहेंगे, इसको हम लोग कार्यशील पूंजी कहेंगे। जिस प्रकार जो वीवर्स होते हैं वो कपड़ा बुनते हैं तो उनके लिए सूत क्या है, हाँ, जो कपड़ा बुनकर जो होते हैं वो प्रयोग करते हैं सूत। कुम्हार जिस प्रकार से मिट्टी बनाने के लिए आपका मिट्टी का बर्तन बनाने के लिए मिट्टी का प्रयोग करता है। तो जो भी प्रोडक्शन के दरमियान में हम लोग पेमेंट करते हैं या जो नेसेसरी वाला आइटम्स खरीदते हैं, रॉ मटेरियल खरीदते हैं, और उस समय कुछ पैसों की हमको आवश्यकता होती है, ठीक है। तो जो रॉ मटेरियल है या जो मनी इन हैंड है वही क्या है, वर्किंग कैपिटल है। वर्किंग कैपिटल है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बिल्कुल फिक्स कैपिटल और वर्किंग कैपिटल में डिफरेंस पूछा जाता है। तो पहला क्या था, लैंड था। पहला क्या था, लैंड था। पहला था लैंड, दूसरा आपका हो गया लेबर और तीसरा आपका हो गया कैपिटल। ओके, पूंजी जिसको बोलते हैं, फिजिकल कैपिटल। कैपिटल बोलेंगे हम लोग उसको, सीधे आगे पढ़ना है हम लोग इसमें। तो फिजिकल कैपिटल के अंदर दो कैपिटल हो गया, फिक्स कैपिटल, हाँ, मशीनरी हुआ, इंस्टीट्यूशंस हुआ, जो भी तमाम चीज़ें फिक्स कैपिटल के रूप में हो गई, इंस्टीट्यूट हो गई। और दूसरा आपका जो है बिल्डिंग्स वगैरह जो आएगा उसमें आ जाएगा। और दूसरा हो जाएगा वर्किंग कैपिटल, जो प्रोडक्शन के दरमियान ही खत्म हो जाता है और उसकी आवश्यकता हमको पड़ती है, ठीक है। अब इसमें देखिए एक चौथा चीज़ आपको दिख रहा है, अब तक तो हम लोग तीन समझ पाए और फोर फैक्टर्स हमको जानना था। There is a fourth requirements too, you will need knowledge and enterprise to be able to put together Land, labour, physical capital and produce and output either to use yourself और सेल इन द मार्केट. इन तमाम चीज़ों के लिए एक चौथी आवश्यकता वाली चीज़ क्या है, आपको स्वयं उस चीज़ को बाजार में आप या तो स्वयं उसका कंज्यूम करते हैं या बाजार में बिक्री उत्पादन के लिए उसको हम लोग भेजते हैं। तो तमाम चीज़ों के लिए मतलब कोई फिनिशिंग गुड तैयार होने के लिए लैंड की तो आवश्यकता है ही है, लेबर की आवश्यकता तो है ही है और फिजिकल कैपिटल की भी आवश्यकता है। मगर इन तमाम चीज़ों को इकट्ठा करने के लिए, तमाम चीज़ों को बनाने के लिए, तमाम चीज़ों को तैयार करने के लिए जिस जिस रिसोर्स की सबसे बड़ी आवश्यकता है, जिस फैक्टर की सबसे बड़ी आवश्यकता है, वह है आपका ह्यूमन कैपिटल। वो क्या है? Human capital. This is called human capital, क्योंकि labour, physical capital and produce and output either to your use yourself to sell in the market, this days days is called human capital. Every production is organized by combining labour, land, physical capital and human capital. इसके बिना अधूरा है। Which are known as factors of production. तो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन अगर पूछा जाए तो क्या बताइएगा आप? Land, labour, physical capital and human capital are the factors of production. Okay students, तो ये ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्रोडक्शन में क्या है? What is the aim of production? Aim of production is is produce the goods and service that we want, जिसके हमको आवश्यकता है। चार फैक्टर सीधा सीधी एकदम बिल्कुल याद रखना आपको। पहला लैंड हो गया, दूसरा लेबर हो गया, तीसरा आपका कैपिटल हो गया, capital, okay, physical capital, capital मतलब राजधानी मत समझ लेना, ठीक है। और फिजिकल कैपिटल के अंदर दो आता है आपका, एक फिक्स्ड कैपिटल आता है और दूसरा वर्किंग कैपिटल आता है, और लास्ट में जो है ह्यूमन बीइंग आता है। ओके, तो हम लोग ये समझ गए आप लोग। चलिए स्टूडेंट्स, गुड बाय।